हेलो स्टूडेंट, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। UPSC 2024 Prelims परीक्षा को ध्यान में रखते हुए यह सीरीज चलाई जा रही है, जिसका टारगेट 26 मई 2024 को जो आपका प्री का पेपर है उसके बेसिस पर यह श्रृंखला चलाई जा रही है, जिसमें डेली आपको mock test प्रदान किए जाएंगे जो कि रात के 9 बजे आपके लिए उपलब्ध होंगे कि आप रोजाना दिन भर आपने पढ़ाई की हुई है और रात में आप रिवीजन के तौर पर इन टेस्ट को लगा सकते हैं। ये आप अभी तक हमने इसका डे फर्स्ट और डे सेकंड को कंप्लीट किया है। आज हमारा डे थर्ड है। डे थर्ड के अंतर्गत सॉल्व करते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं और आपकी तैयारी किस तरीके से है। तो ये रोजाना का एक सेल्फ रिव्यू करने के पर्पज़ से ये सीरीज चलाई जा रही है कि आप दिन भर पढ़ते हैं तो रात में आके अपना एक रिव्यू ले सकते हैं कि आप किस तरीके के क्वेश्चन आप आ सकते हैं और ये आने की संभावना है और आपका क्या चीज़ तैयार हो गया है और आप इसको इस Test series से कुछ ना कुछ नया मिलेगा तो आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं। जहां आपका नोट्स बना है तो जिस टॉपिक से रिलेटेड है तो आप वहां पर जो नया मिलता है उसको नोट भी कर सकते हैं। आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करें, वीडियो को Like करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुंचाएं कि यह और ही भी ज़्यादा लोगों को इसकी मदद मिल सके। अब आता है हमारा इस श्रृंखला के अंतर्गत पहला क्वेश्चन कि ज़ॉम्बी ऋण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें पहला कथन करता है कि खराब ऋणों को खारिज या राइटिंग ऑफ करने की वजह से उन्हें रोल करने की प्रथा को ज़ॉम्बी लेंडिंग कहा जाता है। दूसरा कथन दिया गया है कि अर्थव्यवस्था में कंजक्शन के कारण बनता है। फिर आता है इसका तीसरा कथन जिसमें दिया गया है कि इसकी शुरुआत 1990 के जापानी बैंकिंग संकट के से हुई थी। तो उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है, आपको ये उत्तर बताना है कि इसमें कौन सा कथन सही है। इसमें पहला ऑप्शन आपका दिया गया है कि केवल एक होगा, दूसरा दिया गया है कि केवल एक और दो होगा, तीसरा आता है कि केवल दो और तीन होगा और ऑप्शन डी आता है कि तीनों कथन आपके सही होंगे। तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो इसके अंतर्गत ये आपके कथन रहे हैं कौन कौन से खराब ऋणों को खारिज करने के संदर्भ में। ये तीनों कथनें आप फिर से पढ़ लीजिए तो जिससे आप इसका उत्तर आसानी से दे सकें। अब आपने पढ़ ही लिया होगा तो इसका आंसर आपको बता देते हैं। तो इसमें आपके जो तीनों कथन हैं वह सही होंगे कि यह जो खराब ऋणों को खारिज करने की बजाय यह उन्हें रोल करने की प्रथा को ज़ॉम्बी लैंडिंग कहा जाता है और यह अर्थव्यवस्था में कंजक्शन के कारण बनता है। और तीसरा आता है इसमें कि इसकी शुरुआत जो है वह 1990 में जापानी बैंकिंग संकट के समय हुई थी। अब आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट में पूछा गया है कि पेंटिंग की पट्ट चित्र शैली के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है। तो इसमें असत्य कथन बताना है। इसमें ऑप्शन ए आता है कि यह गुजरात की सबसे पुरानी और सबसे लोकप्रिय कला रूपों में से है।
दूसरा ऑप्शन बी आता है कि कृष्ण लीला और पंचमुखी इस शैली की लोकप्रिय विषय है। फिर तीसरा ऑप्शन आता है कि इस पेंटिंग में आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले रंग सफ़ेद, काले और लाल, लाल और पीले रंगों का उपयोग होता है। और ऑप्शन डी आता है कि पेंटिंग की सीमाओं को पहले पूरा करना एक परंपरा है। तो इसमें बताना है कि आपका कौन सा कथन असत्य है। तो इसके अंतर्गत आपका जो उत्तर होगा ऑप्शन ए होगा, क्योंकि इसमें पहला है जो वह असत्य है और तीन इसमें सही है, क्योंकि यह गुजरात राज्य न होकर यह उड़ीसा में सबसे पुराने और सबसे लोकप्रिय कला रूपों में से है और यह कृष्ण लीला और पंचमुखी इस शैली के लोकप्रिय विषय हैं। इस पेंटिंग को आमतौर पर सफ़ेद, काले, लाल और पीले रंग से तैयार किया जाता है और पेंटिंग की सीमाओं को पहले पूरा करना एक परंपरा है। तो इसमें चारों कथन ही सही थे, इसमें असत्य बताना था तो ये गुजरात की जगह आपका उड़ीसा होगा कि यह जो शैली है वह उड़ीसा में इसका निर्माण किया जाता है, उड़ीसा में लोकप्रिय है। अब आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित देशों पर विचार कीजिए कि इसमें पहला आता है लाइबेरिया, दूसरा चाड, तीसरा माली, चौथा कैमरून, पांचवा कांगो और छठा सूडान। तो उपयुक्त में से कौन सा great green wall, great green wall पहल का हिस्सा है? तो आपको बताना है कि ग्रेट ग्रीन वॉल पहल का हिस्सा कौन-कौन से देश हैं। तो इसके ऑप्शन आपको बता देते हैं। इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है कि केवल एक, दो, तीन होगा। दूसरा ऑप्शन बी आता है कि केवल दो, तीन, चार होगा। ऑप्शन सी आता है कि केवल एक, पाँच, छः होगा और ऑप्शन डी आता है दो, तीन, छः होगा। तो आप इसको फिर से देख लेंगे कि कौन-कौन से देश दिए गए हैं। अब आपने देख ही लिया होगा कि किस तरीके से ये प्रश्न दिया गया है। तो ये ग्रेट ग्रीन वॉल के जो हिस्से के अंतर्गत आते हैं, इसमें दो, तीन, छः देश जो हैं वो आपके आते हैं। तो ऑप्शन डी होगा कि चाड आता है इसमें, फिर आता है इसमें माली आता है और इसमें सूडान आता है। तो ये सूडान ग्रेट ग्रीन वॉल पहल का हिस्सा, ये तीन देश हैं जो आते हैं। अब आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि ड्रैगन फल के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये ड्रैगन फल के संदर्भ में है। इसके अंतर्गत पहला कथन आता है कि ड्रैगन फल उत्तरी अमेरिका के जंगली कैक्टस की एक प्रजाति फल है। दूसरा कथन आता है कि ड्रैगन फल दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक वियतनाम है। तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है, जिसके अंतर्गत ऑप्शन ए आता है केवल एक होगा, ऑप्शन बी आता है केवल दो होगा, ऑप्शन सी आता है एक और दो दोनों होंगे और ऑप्शन डी आता है कि ना तो एक होगा ना तो दूसरा होगा। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि आपका क्या उत्तर होगा। अब आपने सोच लिया होगा कि आपका उत्तर कौन सा होगा, तो हम बता देते हैं कि इसका उत्तर होगा ऑप्शन बी, क्योंकि इसमें दूसरा कथन जो है वह सत्य है, पहला कथन इसमें गलत है। क्योंकि जो ड्रैगन फल है वह उत्तरी अमेरिका में ना पाकर यह दक्षिण और मध्य अमेरिका के जंगली कैक्टस की एक प्रजाति का फल है। तो ये दक्षिणी अमेरिका के जंगली और दक्षिणी और मध्य अमेरिका के जंगली कैक्टस प्रजाति का फल है और यह ड्रैगन फल एक दुनिया का सबसे बड़ा और निर्यातक वियतनाम है।
अब आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि सिंधु जल संधि के तहत निम्नलिखित नदियों पर विचार कीजिए। सिंधु जल संधि के तहत जिसमें पहली आती है सिंधु, दूसरी आती है चिनाब, तीसरी आती है व्यास, चौथी आती है रावी, पांचवी आती है सतलज और छठी आती है झेलम। तो आपको इसमें से बताना है कि भारत का उपरोक्त नदियों में से किन के संपूर्ण जल पर पूर्ण नियंत्रण है, किन कौन कौन सी नदियां हैं जिनका भारत के पर संपूर्ण जल पर नियंत्रण है। इसमें पहली ऑप्शन ए आता है कि केवल एक दो तीन, ऑप्शन बी आता है केवल दो तीन चार, ऑप्शन सी आता है केवल तीन चार पाँच और ऑप्शन डी आता है चार पाँच छः। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि कौन कौन सी नदियों पर भारत का संपूर्ण नियंत्रण है। तो इसमें आपको उत्तर बता देते हैं कि आपका जो उत्तर होगा इसके अंतर्गत आता है ऑप्शन सी, क्योंकि इसमें तीन चार पाँच, इसमें तीन चार पाँच के अंतर्गत कौन देख लेते हैं कौन कौन सी नदियां हैं। ब्यास नदी हुआ, रावी नदी और सतलज नदी, ये तीन जो नदियां हैं उन पर भारत का संपूर्ण नियंत्रण है। तो ये आपको याद कर लेना है। यहाँ पर यह प्रश्न श्रृंखला समाप्त होती है। नेक्स्ट क्लास में यानी कि कल आपको और नेक्स्ट प्रश्नों के साथ मिलेंगे। और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, ज़्यादा से ज़्यादा Share करें ताकि और मोटिवेशन मिले और हम आपको और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन प्रोवाइड करें। धन्यवाद।